हेलो डियर स्टुडेंट कैसे हैं आप सब उम्मीद करते हैं आप सब अच्छे होंगे मैं राजा चौदरी एक बार फिर हाजिर हूं आपके सामने केडी श्टेडी वा यंकित राजा पर और आज हम प्रॉफिट और लॉस की चौथी क्लास आपके सामने लेकर आए हैं हमने त इसका एड्रस आपको इस पर दिख रहा होगा और इस लाइबरी में वो सभी सुभधाए हैं जो एक लाइबरी में होनी चाहिए तो आप यहां संपर्क कर सकते हैं और जोइन भी कर सकते हैं अगर आपको पढ़ने हैं तो यह हमारे विध्यारती हैं बड़ अच्छा फेसिल में आये हैं CPU में आये हैं वो कैसे लगाए जाते हैं और आज हम फिर चौथी क्लास में भी ऐसे ही दमदार सवाल आपके सामें लेकर आए हैं जन्हें आपको देखकर लगेगा कि अरे आज तो मजा आया पढ़ने में और जब तक पढ़ने मजा नाये तो पढ़ने का फायद at what price should he sold it so that he get 26% profit profit भी हो रहा है loss भी हो रहा है और profit लेना भी है पैसे भी ज़्यादा मिल रहे हैं ऐसा question CGL में बहुत ज़्यादा पूचा जाता है है इस question को हम करेंगे बड़ा अच्छा question है बड़ा अच्छा solution बनेगा इसका ये देखो आपके सामने screen पर आपको दीख रहा हो गए question कि This Q को करने के लिए हमें कुशन ही करना है इस question कोई आपसे कहने लगे कि इनकी सेली बिताईए आपको पता ही नहीं है तो आप बताएंगे कैसे लेकिन हाँ आप इतना जरूर कह सकते हैं कि सर जब आपने कोई भी चीज परचेज की होगी तो हमें नहीं पता कितने रुपे की थी लेकिन आप इतना कह सकते हैं कि जब आपने सर उस चीज का payment किया होगा तो आपने उसका 100% payment किया होगा और जैसे ही हमने 100% payment किया तो वो उसका क्या हो गया cost price तो आपके सामने question को हम यह solve करते हैं solution में आप देखेंगे हमें पता चला कि उसका जो price है वो 100% है विरुकुल माल लिया हमने 100% है जब price हमने हमने उसका 100% माल लिया और हमने इसको 5% के profit बेज दिया यानि कि कितने की बेज दिया 105 की अब हमें उस price पर 77 रुपीज less यानि कि कम प्राप्त होंगे जिसे हम 9% loss पर बेचेंगे यानि कि 9% loss का मतलब कितना हो गया 91 91 दिख गया अब आप मुझे पताईए हमने खरीदी कितने की 100 की बेची कितने की 105 की बेचना कितने चाहते थे 91 कम पर तो मुझे यहां से 91% से और 105% तक कितने परसेंट का घाटा हो गया कितने परसेंट का loss हो गया तो मुझे पता चला कि 91 से 105 जाने में मुझे 14 सीधियां चड़नी पड़ेंगी यानि कि जो 77 की value है वो कितने परसेंट है बेचा 14% है 14% है हमसे क्या पूछ लिया जिसे 26% लाब प्राप्त हो जिसे sold करने पर 26% प्राप्त हो यानि कि selling price पूछा है 126 मैंने आपसे बताया था कि जब profit होता है तो 100 में जोड के लिखते हैं और जब loss होता है तो 100 से minus करके लिखते हैं आप इसको काट देंगे 2 times 7 से और ये कट जाएगा आपका 11 times आप इसको काटी 2 से 2 6 जा 2 3 जा आप multiply करेंगे तो answer आपका आजाएगा 693 और ये इस question का answer हो गया बड़ी उम्मीद है मुझे कि आपकी समझ में ये सवाल आया होगा बड़ा simple था करने के लिए हम अगर x मान लेते तो board भर देते हमें पढ़ने भी इतना ही मजाएगा इतना में आना चाहिए चलिए दूसरी question की तरफ चलते हैं दूसरा question लिखा है एक आदमी एक लाक नवासी हजार नवासी सो अठारा दर नौसो या चलिए रुपे में कुछ वस्तु कहिता है तीन बटे आठ को पांच परसेंट की हानी पर बेचता है कुल मिलाकर बारा परसेंट का लाप राप्त होता है उसे सभी पर ठीक है तो सेस वस्तुओं को कितने प्रती सत पर बेचेंट की उसे सभी पर कुल मिलाकर कितने प्रसेंट का बाराप हो बारा परसेंट का अम मैं परसेंट सम आठिकल फर वन एट ने जीरो जीरो रुपी तो अगर आप इस सवाल को आज की किलास का एकदम दमदार सवाल मानिये और आप कहिए कि यह सवाल सवाल इतना अच्छा है इतना अच्छा सवाल है कि अगर आप जब इस सवाल को करेंगे तो आपको करने में इतना मज़ा आएगा एकदम तगड़े तरीके से इस question को करने का एक बड़ा symbol सा हमारे पास तरीका है बड़ा simple सा एक logic है और छोटा कर देते हैं थोड़ा सा यह देखिए यहां लगा देते हैं इसको ठीक है और हम इस question को solve करते हैं यह देखो अब आपको पता होना चाहिए कि हमें question ने दिया 1,89,000 ठीक है यह 18,900 मालो अब ठीक है इसका अगर हम 3 by 8 निकालते हैं तो आप मुझे बताईए कितना आएगा मेरे हिसाब से तो यह point में आना चाहिए और जब यह point में आएगा तो बिटा आपको पता है कि जब कोई भी चीज पॉइंट में आ जाती है तो उसकी calculation हमारे लिए थोड़ी सी क्या हो जाती है टफ हो जाती है और point में एकसर चीजें क्या हो जाती है गड़वड़ा जाती है गड़वड़ा जाना ही बिकार चीज है तो आपको मैं आज एक बात बताता हूँ जो आपको हमेशा याद आपको जो बात याद रखनी है आपको ये वाली बात याद रखनी है कि जिस question में हमें fraction दी हुई हो हमें percent value दी हुई हो ऐसे questions में जो question की original value होती है उसका कोई role नहीं होता वो हमें confuse करने के लिए दी हुई होती है अगर हम इस value पे चलेंगे तो हम उतने अच्छे से चीज़ को नहीं कर पाएंगे लेकिन अगर हम इस सवाल को करना चाहें percent पे तो आप देखिए question ने कहा हमारे पास जो article है वो कितना है वेटा 3 by 8 है 3 by 8 मैंसे हमने हमारे पास हम कह सकते है total कितना है 8 है 3 को बेज दिया हमने 8 मैंसे 3 बेज दी कितने percent पे 5% के loss पर तो minus लगा दो बेट 15 और total पे हमें चाहिए कितने percent का profit 12% का profit यानि कि 12 एट्जा 96 यह है हमारी final value है 12 एट्जा 96 हमारी final value है और हमें चाहिए कितना minus 15 से भी पीछे जाना है तो अब हमें क्या करना पड़ेगा आप मुझे एक बात बताओ 8 वस्तू हमारे पास total थी हमने 5 बेज दी sorry 3 बेज दी हमारे पास पची कितनी 5 अब मैं आप से केवल एक ही बात पूछना चाहता हूँ दियान से देखेंगे बोट की तरफ बेटा जब यह 96 यहां आया यहां कोई value आई होगी यहां लिखा है minus का 15 तो बेटा यहां पर जो भी value आई होगी उस value से हमने 15 minus किया होगा तो 96 मिला होगा तो अगर मुझे यह वाली value चाहिए कौनसी वाली यह वाली value चाहिए तो मुझे इस 96 को इस 15 में जोड़ना पड़ेगा तो मेरे पास आजाएगा आपका 111 वन वन आपका आगया यह value अब हम सवाल हमारा खतम हो गया कुछ नहीं था अब हमें केवल इसमें इतना सा काम करना है कि हमें यह देखना है कि अब हम 5 में कितने की multiply करें कि triple 1 आजाए तो क्यों ना हम इस triple 1 में 5 का divide ही कर दें तो यह आज आएगा आपका 22.2% मेरे हिसाब से यह जो value थी यह आपकी आएगी 22.2% और answer हो जाएगा आपका 22.2 आप बड़े अराम से लगाईए और बड़े तगड़े तरीके से लगाईए बड़ा तगड़ा सवाल है यह आज की class का और हम आगे चलेंगे अब इसके तीसरे सवाल पर है कि आप उसका सवाल भी बड़े अच्छे से मुझे देंगे अगले सवाल की जरफ चलिए अगला सवाल आपकी स्कीन पर लिखा है a man purchased some article for 2000 रूपीज a man purchased some article for 2000 रूपीज he sold 3 by 7 at loss of 5% बिल्कुल सही है at what price did he sold the remaining article to obtain 9% profit in all बिल्कुल पहले जैसा ही सवाल है कैसे करेंगे अक्तर मुझे बड़ी असानी से बताएंगे यह लग्या सवाल हमारा यहां हमें चाहिए इसका अब क्या अंसर इसका अंसर कितना आएगा बेटा मुझे बथाओ कितना आना चाहिए जल्दी जल्दी फदाफट कमेंट करो, कमेंट में आंसर दो, कितना Cover आईगा देखो, आंसर इसका बड़ा आसान था, वही काम हमें करना है, कुशन ने कहा हमारे पास जो आठीकल है , वो टोटल हैं कितने थिरी बाय सेवन, जब हमारे पास टोटल ही आठीकल थिरी बाय سेवन हैं तो हमें इसमें कुछ नहीं करना हमें केवल बड़ी छोटी सी बात जाननी थी कि जब ये 3 by 7 हमारे पास थे तो हमें टोटल पर इस टोटल 7 पर हमें जो प्रॉफिट होना चाहिए था वो होना चाहिए था 9% का और जब हमें इस पर 9% का प्रॉफिट होगा तो हमारी final value जो आएगी वो कितनी आएगी पैटा वो value आएगी हमारी 63 अब हमने अपनी final value इस पर लिख दी मुझे लगता है थोड़ा सा दिखने में थोड़ी से problem हो रही है reflection हो रहा है अब सही है यह 63 अब जब यह 63 आगया तो हमने इसमे से पहले बेची कितनी 3 जब हमने इस value में से 3 बेची कितने पर मैनस 5% पर तो यह हो गई आपकी 15 माइनस का अब हमें चाहिए कितनी और चार और बेशनी है तो हम कितने पर बेशेंगी हमें ये वाली वैल्यू मिल जाए तो हमें 63 को अब बिटा एड करना पड़ेगा 15 में क्यूंकि जो भी वैल्यू यहां आई होगी उससे हमने अविस सी बात है 15 माइनस किया होगा तो हम 63 में 15 जोड देंगे तो ये हो जाएगा 78 अब हमें चाहिए क्या 78 चाहिए अब जब 78 हमारे सामने लिखा है तो हम 4 में कितने की मिल्टिप्लाई करें कि हमारा 78 आ जाए तो क्यों ना हम इस 78 में इस वाले 78 में हम 4 का डिवाइट लगा दें तो मुझे लगता है 19,476 होते होते हैं तो ये direct value मुझे मिल जाएगी 19,5% तो मैं कह सकता हूँ कि यहां जो भी आया होगा हमने उससे 19,5 में मिल्टिप्लाई की होगी और हमें 78 मिल गया होगा और मेरा answer बेटा हो गया 19,5 बड़ा अच्छा सवाल था बड़ा दमदार सवाल था SSE का बड़ा हिट सवाल है और ऐसे ही हम आगे दीरे दीरे पढ़ते रहेंगे दीरे दीरे चीजें आपको समझ में आती रहेंगी लेकिन बटा आपको करना क्या है आपको सबसे पहले एक बात सीखनी है आपको चीजों से घबराना नहीं है अगर आप चीजों से घबराएंगे तो चीजें आपका पी नहीं है यह देखो बड़ा दंदार सवाल एक तो मजा आएगा लगाने में सवाल को क्विश्चन लिखा है आपके सामने स्कीन पर समान क्रेमुल्य वाली 14 घड़ियों को 450 रुपे प्रति घड़ी बेचने पर चार घड़ियों के क्रेमुल्य के ब्रावर लाब होता है तो एक घड़ी का क्रेमुल्य क्या होगा मैंने आपको बताया था विटा मैंने आपको बताया था कि जब हमें कोई भी ऐसा सवाल लगाना हो तो हमें घवराना नहीं है हमें केवल हिम्मत से काम लेना है और जब हम हिम्मत नहीं हारते तो हमारा कोई कुछ नहीं उखार सकता तो हमें करना क्या था मैंने आपको सबसे पहली क्लास में बताया था कि यहां कहा है हमें से क्विश्चन ने कि आपको जो प्रॉफिट हो रहा है वो चार घडियों के किर्यमू लेके बराबर हो रहा है लेकिन मैंने आपको बताया था कि बिटा जब प्रॉफिट निकालते हैं तो प्रॉफिट निक जोपिशे पताओ उसने 14 गड़ी बेची बेजी 14 गड़ी बेची और एक गड़ी 450 की है बेज दी यह माइनस कर दो और इधरा आ जाओ है अब हमें नहीं पता कि घड़ी का क्रेव मुल्य कितना है हमें नहीं पता कि जो घड़ी है वो कितने रुपे की है, तो मैंने आपको बताया था कि हम यहाँ घड़ी का प्राइज मालेंगे, हमने कहा घड़ी 14 रुपे की होगी, sorry, हमने कहा घड़ी डबलू रुपे की होगी, डबलू for watch, आराम से ली सकते हैं, तो हमें यहाँ ज्यादा फसना नहीं है, हमें यहाँ किवल इतना स काम करना है, कि एक लॉजिक वाली बात जो है, जब हमने 14 घड़ी बेची है, तो हमने 14 घड़ी खरी दी होगी, यह common sense वाली बात है, इसके लिए आप कहूँ कि यह ऐसा नहीं है, तो बहुत बताएगा फिर कितनी घड़ी दी है, जब बताएगा तो फिर फसाई नहीं, question ही सवाल होगा, अब हमें क्या करना था, हमने 14 घड़ी बेची, तो हमने 14 घड़ी खरीदी होगी, और एक घड़ी जो होगी, वो कितने रुपे की होगी, डवलू रुपे की, अब प्रॉफिट जो हुआ वो चार घड़ी के क्रेमूल लेके बराबर हुआ, तो यह हो जाएगा चार का एक घड़ी का डबलू, तो चार डबलू, खतम, सवाल खतम हो गया, तो आप इधर लेके जाएगे इसको, इधर ले आओ, तो यह हो जाएगा, 18 वॉच, इस इकल टू, 14 गुणा 450, बेटा जब गुणा बड़ी होती है, तो इसको ऐसी लिखा छोड़ देते हैं, क्य सब्सक्राइगे, 9-2, 9-5, 50 बार, 2 से कितने टाइम, 7 बार, और 7-5, 50, आप का जाएगा, 350, यानि कि एक घड़ी जो हमने मानी थी बेटा, वो हमने कितने रुपे की मानी थी, 350 रुपे की, और जो क्रेम उल्ले हो जाएगा, हमारा 350, option number A, right answer of this question, आज की क्लास में बड़े सवाल हो रहे हैं, मुझे उम्मीद है, आपके समझ में भी सवाल आ रहे होंगे, बड़े अच्छे से आप कर भी रहे होंगे, तो ऐसे सवालों में करने में बटा कुछ नहीं है, ऐसे सवालों को करने से हमें इतना साहस मिलता है, इतनी महनत मिलती है, कि हमें करने में इतना म और इस सवाल में कुछ नहीं है, second हो में, कोई कहे ना कि minute भी लगती है, 30 second भी लगती है, second हो में solve, करते हैं, देखो, अंकित भी मुले भी 900 रुपे था, हमने जो बेशा, उसमें भी 900 रुपे था, 40% का हमें profit हो गया, सेलिंग पे और हमें profit percent बताना है, क्या होगा, profit percent बताने के लिए हमें इसमें कुछ नहीं करना, profit percent बताने के लिए, बिटा, हमें इसे में कुछ नहीं करना, और ये answer हमारा second हो में solve हो जाएगा, देखते ही, question, पांच्वा सवाल है, बड़ा अच्छा सवाल है, अगर बेटा, आप direct exam में जाते हैं, बैठते हैं, तो आपको यहां केवल एक ही बात सीखनी है, कि exam में, अगर हमें exam को crack करना है, exam pass तो दुनिया करती है, 33% तो किसी की भी आ जाएंगे, लेकिन, cut-off qualify करना में इन चीज ह होती है, अगर exam qualify करना है, तो आप छोड़ी दो, आप option पर जाओ, आपको दिख रहे है, percent में option है, यानि कि हमें इस 900 रुपे का कुछ नहीं करना, इस 900 रुपे को केवल confusing के लिए हमें दिया था, इस 900 रुपे से हमें कोई भी मतलब नहीं है, यह हमें केवल confuse करता है, हम इसक हमें कितना, answer is खदम, आपका यह हो जाएगा, 22 जा, 23 जा, आप करेंगे इसको, 200 by 3, answer is 66, 2 by 3 परसेंट आपके सामने, और यह सवाल हमारा चुटकियों में खदम, 66 सही 2 बटे 3 परसेंट, इस सवाल का क्या आजाएगा, answer आजाएगा, और मुझे उम्मीद है कि आप की समझ म में भी यह सवाल आया होगा, और इस सवाल का answer, आपका option, आपका option number A, is the right answer of this question, 66 सही 2 बटे 3 परसेंट, ठीक है, कितना तगड़ा सवाल था, कुछ भी नहीं था, अगर हमें करना आता है, तो यह चीजें हमारे लिए बिल्कुल भी कठिन नहीं है, अब हम आगे चलता है, अ समझना है, चीजों पर थोड़ा सा focus भी करना है, ठीक है, हमें क्या होता है बेटा, हमें दो चीजें होती है, कि हम या तो सवाल को basic तरीके से लगाएं, या फिर हमें exam crack करना है, तो फिर हम उस हिसाब से लगाएंगे, तो हमें exam crack करना है, तो फिर हम तो exam की हिसाब से पर देखो, पहले ये वाले को कितने percent के profit पर? 16 % के profit पर ये plus लगा दो, दूसरे वाले को 12% के loss पर आपने ब Wizards होटा मैंने बताया था कि एक method होता है और अलिगेशन मैफोड का मतलब हो गया कि जिस सवाल में ये अलिये लगेगा उस से आसान सवाल हमारे लिए कोई और नहीं वन में आई बात आसान सवाल उससे कोई नहीं है तो हमें ये बात याद रखनी है allegation लगता कहा है जहां कोई भी तो condition दी हुई हो और किसी तीसरे condition या overall की होने या ना होने की बात करें होती है तो सवाल खतम नहीं होती है तो निकाल लेंगे जब खतम हो जाएगा लेकिन यहां कहा कि पहली वाली 16% के profit पर दूसरी वाली 12% के loss पर उसके बाद ना कोई profit होता है ना loss होता है तो हो जाएगा बेटा 0 अगर profit होता तो plus में करके लिखते है यहां से इसको घटा लो यहां से इसको घटा लो तो बेटा यह 16 बचेगा और यह 12 बचेगा यह बात याद रखनी है कि यह जो आता है यह हमेशा आता है रेशो में और जब यह अनुपात में आएगा तो अनुपात में कड़ जाएगा 4 तीया 12, 4 for the 16 4 और 3, 7 अब हमें पता चला कि दोनों पैनों का 7 है सवाल के हिसाब से कितना है 840 तो बेटा 1 की value कितनी हो गई 120 और जब 120 एक की value हो गई तो 3 की कितनी हो जाएगी into 120 कितनी बेटा 360 into 120 कितनी हो जाएगी बेटा हिया आ जाओ 480 अगर हमें profit वाला चाहिए तो profit वाला loss वाला चाहिए तो loss वाला question हम से का profit वाला profit वाला answer is 360 loss वाला पुछी तो 480 हमारा option हो जाएगा option number B right answer of this question 360 रुपे इस सवाल का answer आएगा देखो बेटा कितना अच्छा सवाल था कितना मज़ा आया करने में आखे चलते हैं question number 7 आज की class का जितना और उतना अगर हमें आता है याद रखिए वो सवाल आसान उससे कोई नहीं होता है बड़ा दमदार सवाल है बड़ा अच्छा सवाल है exam में कई बार पूछा भी गया है question ने कहा है जितने रुपिया में हम किसी वस्तू को 436 रुपे में बेचने से profit कमाते हैं उसी वस्तू को 464 रुपे में बेचने से लाब और कमाते हैं तो उस वस्तू का lag akmula यानि कि हमसे क्या पूछा है हमसे पूछा है cost price हमसे बड़ा क्या पूछा है हमसे पूछा है CP लेकिन एक बात याद रखो जिसमें जितना लाब उतनी हानी हो या फिर उतनी हानी जितना लाब हो ऐसे सवालों के लिए डारेक्ट फॉर्मूला होता है डारेक्ट हम कर देते हैं यानि कि जितना प्लस उतना बटे 2 हमसे कहा 436 है दूसरा कुंतना है 464 हमें कुछ नहीं करना इसमें केवल 2 का भाग लगाना था यह आपका आजाएगा 900 by 2 आप आंसर जाके लिख देंगे कितना 450 option number में होगा option number कौन सा है बेटा option number B हम कह सकते हैं कि इस सवाल का जो हमारा answer आएगा वो 450 आएगा इस question को हम basic से भी कर सकते थे CP भी मान सकते थे X भी मान सकते थे value को ले के जा सकते थे equivalent Zahlen थी तो हमें उन चीजों से कोई फरक नहीं पड़ता उन चीजों से फरक पड़ता है उननको चो X मान के करते हैं basic से करते हैं लेकिन exam crack करने के लिए हमें trick पेचाना पड़ेगा logic पेचाना पड़ेगा concept सीखने पड़ेगे तो हमें देखना है कि जितना लाब उतनी हानी उतना लाब जितनी हानी अगर किसी सवाल में देखने को मिले इनकर्ट वेना लाउस प्रसेंट मिले हाना गेन प्रसेंट मिले तो ऐसे सवालों में दौनों को जोड़ेंगे और दो का भाग लगा देंगे वो जो भी आता है वो उस वस्तू का क्या होता है कॉस्ट प्राइज यानि की क्रेमुल है हमारा आंसर देगा साड़े चार सौ अगली सवाल पर चलते हैं विटा क्यूशन नुम्मर आठवा आज की क्लास का बड़ा अच्छा सवाल है एससी का बड़ा हिट सवाल भी है बहुत सारी बुक्स में आपको देखने को भी मिलेग जो प्रतिसत है उसमें 5% की प्रॉफिट हो जाता है प्रद्धी हो जाती है तो हमसे उस वस्तु का कॉस्ट प्राइज पूछा है यानि की क्रेमुल होगा तो हमें इस कुशन को लगाने में कोई भी हिचकच नहीं होनी शाहिए इस कुशन को करना उतना ही आसान था जितना हमसाम को खाना खाते हो एक हाथ से तोड़ा और भूमें सीधा खाना खाया हमने बात खतम हो गई समझ में आई बात जितना आसान हमें लगता है कि यह सबसे असान है उस सवाल को करना भी उतना ही असान था अब देखो कोई चीज 400 रुपी की थी वह बटा कितने की हो गई 300 क हो गई तो हमें रुपे में कितने का घाटा हुआ 50 का सवाल ने कहां नई परसेंट में तो पांच का है तो हम कह सकते हैं कि पांच की जो वैल्यू है वो पचास के बराबर है हमें चाहिए सीपी तो बटा सीपी के लिए मैंने आपको बता रखा है multiply by 100 यह 5 से 10 टैम्स और हमा पर सी एक हजार रुपे आपका अंसर हो जाएगा बड़ा अच्छा सवाल था ठीक है करने में भी आपको मज़ा आएगा ऐसे सवाल हो करने में उतना ही मज़ा आता है इतना आप आराम से जिंदगी जीने मिलेते हैं चलिए अगला क्रेश्य दो गोड़ों का जो मुल्य है वो 87,000 रुपे है करे मुल्य पहले गोड़े को 60% के लाप पर बिच जाता है दूसरे को 20% की हानी पर यही दोनों गोड़ों का सेलिंग प्राइस समान हो बड़े है सवाल कोई दिक्कत नहीं हमें कोई फरक नहीं पड़ता अब सेलिंग प्राइस समान रख लो कोई सा प्रा 80,000 रुपे है इसमें दो गोड़े है कौन-कौन से पहला गोड़ा CP1 दूसरा गोड़ा बेटा CP2 दूसरे वाले को हानी पर 20% की तो 80 पहले वाले को प्रॉफिट 60% का तो बेटा 160 और दौनों को जो बेका है वो बिरकुल समान मुल्य पर बेचा है यानि कि जो सेलिंग प्र एंटूसरा कट गया तो अब हम जब दो बराबर की चीजों को बेटा बटे में लिखेंगे CP1 upon CP2 तो हम कहेंगे ये एक हो जाएगा ये दो हो जाएगा दौनों कितने होगे बेटा तीन, तीन की वैल्यू कितनी है? 87,000 चलिए तो बेटा एक की वैल्यू कितनी हो जाएगी? 1 unit 29,000 जब ये 29,000 होई गई हे तो हमसे पूछा है पहले गोड़े का CP तो पहला एक ही है तो 29,000 के हिसाब से पहला कितना हो जाएगा? पहला बेटा हो जाएगा आपका 29,000 चलिए दोसरा बहाला हो जाएगा तो गोड़ा 39,000 चलिए दौनों के आंजर पहला गोड़ा 29,000 का दूसरा गोड़ा 58000 का था, आंसर हमारे सामने है, आंसर लगाना कोई tough काम नहीं है, आंसर लगाना कोई बड़ी बात नहीं है, चलिए, अगले सवाल पर चलते हैं, और आज हम 10 सवाल सीखेंगे, ये 9 सवाल था, और एक और सवाल करेंगे आज की क्लास में, और बेटा हम अग आरे वा, बड़ा अच्छा सवाल है, पढ़के देखो बेटा एक बार क्यूशन को, बड़ा कर देते हैं, यहां देखो, पढ़के देखो क्यूशन को, चलो, चलो, पढ़ो, बड़ा फट से, क्यूशन लिखा है, एक वस्तू को 8800 रुपे में बेचने से, प्राप्तलाब उसी वस्तू को 8800 रुपे में बेचने से, उस नुक्सान के राशी के बराबर है, चलिए, यहां तो अवरेज निकल जाएगा, 8800 से लेके 8800 का अवरेज निकालेंगे, बड़ीकुल है, यदि स्वेशन लिखा गया, 900 रुपे क्या है, इसका सेलिंग प्रैस है, चलिए सवा आपका 8800 से लेकर के कहां तक 7200 तक का, तो आप करिए क्या, 8800 प्लस कितना, 7200, कितनी वैल्यू है, 2 है, तो 2 का डवाइड लगा दू, तो यह बटा कितना आ जाएगा आपका, यह आजाएगा 16 और यह हो जाएगा आपका कॉस्ट प्राइज कितना 8000, अब आपका कॉस्ट और सेलिंग प्राइज का रेशो भी है, अब जब यह कॉस्ट प्राइज और सेलिंग प्राइज का रेशो है, तो इसे हमें करने में कोई भी अपत्ती नहीं थी, हम तौनों जीरो काट सकते थे, इससे हमको काट सकते थे, 16,500 और 16,600, 5 by 6 हो गया, 5 रुपे की खरीदी, 6 की प्राइज दी, तो प्राफिट कितने का, प्राफिट परसेंट होगा, विर्कुल हमें लाप पिरसेद पुछा गया है, एक का 5 पे, तो 100 पे कितना, आंसर इस 20 परसेंट, ऑप्शन में हैं पिटा 20 परसेंट, हाँ जी, विर्कुल है, ऑप्शन नुम्बर A, राइट आंसर आपकी समझ में जितने भी कुशन हमने कराएं हैं, वो समझ में आये होंगे, और कुशन में आपको अच्छे सवाल भी मिल रहे हैं, और मैं कोसिस हर बार यही करता हूं, कि आपको जितना भी मिले, वो बहतर मिले, जब तक हम बहतर लेंगे नहीं, तो पढ़ने का क्या फाय हैं, उनको भेजें, केडी स्टेटी भाय अंकित राजा एक ऐसा चैनल है, जिस पर आपको सभी क्लासेज इतने अच्छे तरीके से मिलेंगी, एगो दून में इतना अच्छा सेडूल बनने वाला है क्लासेज का, कि आपको पढ़ने में इतना मजा आएगा, कि आप कह सकते ह आपको अगली क्लास में, केडी स्टेटी भाय अंकित राजा आपको अपना यूट्यूब चैनल है, सेर लाइक कमेंड करना बिर्कुल ना भूले, और अगली क्लास में इस से भी बहतर, हर क्लास में एक से एक बहतर, आपको मिलता रहेगा, यह मेरा वादा है आप से, एक फिर मिलते हैं अगली क्लास में, ठीक है, ओके, बाई बाई